Hello everyone, welcome to our YouTube channel ITI education. ITI pass holders के लिए न्यू वैकेंसी निकल कर आ रही है मिधानी की ओर से, जिसका पूरा नाम है मिश्र धातु निगम लिमिटेड की तरफ से। यहाँ पे IT pass holders के लिए फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस आधारित नौकरी निकाली गई है और वॉक इन सिलेक्शन के थ्रू आप लोग को यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस होने वाला है गाइज। तो वीडियो में कंप्लीट बने हुए रहिएगा, मैं आप सभी को बताऊंगा कौन से ट्रेड वालों के लिए कितना नंबर ऑफ वैकेंसी निकाली गई है, कैसे इसमें पार्टिसिपेट करना है, सैलरी क्या मिलेगा, सारा डिटेल बताऊंगा। इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के लिए आप सभी www.itieducation.com website पे चले आएंगे और यहाँ पे ITI sarkari naukri के सेक्शन से इस पीडीएफ का आप लोग आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा Telegram ग्रुप पे जुड़ जाइएगा। आप लोग चैनल पे पहली बार आए होंगे, अगर पहली बार वीडियो को देख रहे होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दीजिएगा। इसी तरीके से टेक्निकल जॉब का अपडेट आप सभी को पहले मिलेगा। तो गाइज मैं आप सभी को बता दूं कि प्रेजेंट टाइम में परमानेंट वैकेंसी बहुत ही कम निकल रही है IT वालों के लिए, और वैकेंसी कुछ निकल भी रही है तो वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस हो या फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस हो, विभागों में निकल रही है। जैसे कि मैंने अभी कुछ देर पहले आप लोग को भेल के बारे में बताया था जहाँ पे वेल्डर का रिक्रूटमेंट आया हुआ है, अभी ये मिधानी का रिक्रूटमेंट है। तो मैं सोचा था कि नहीं बनाऊँगा, लेकिन वीडियो में फिर सोचा कि बना के आप लोग को बता ही देता हूँ। जो भी वैकेंसी है, चाहे एक भी ट्रेड का हो या दो भी ट्रेड का हो, तो आप लोग को अपडेट पहुँचना जरूरी है। अगर किसी को इससे हेल्प होता है तो मेरे लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आप लोग आ, मतलब बहुत सारे कैंडिडेट को ज़रूरत भी होता है जॉबों का, तो मैं भी हो सकता है कि इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाए, तो मैं सोचता हूँ कि जो भी वैकेंसी है मैं आप लोग को अपडेट कर ही देता हूँ। तो गाइज़ अगर आप लोग इसमें जाना चाहेंगे तो आप लोग जा सकते हैं। जो वैकेंसी है मैं आप लोग को बताऊँगा, वीडियो में आप लोग बने हुए रहिएगा। तो ये मत सोचिएगा कि मैं व्यूज़ वगैरह या सब्सक्राइब गेन करने के लिए मैं ये वीडियो बना देता हूँ एक दो वैकेंसी के लिए या एक दो ट्रेड के लिए। मेरा ऐसा मोटिव नहीं है। मेरा मोटिव यही है कि जो भी वैकेंसी आईटीआई से रिलेटेड आए मैं आप लोग को अपडेट करते रहूं। ऐसा भी ना हो कि चैनल पे पता चले कि वैकेंसी ही नहीं आ रहा है। वैकेंसी प्रेजेंट टाइम में परमानेंट बहुत कम आ रहा है, आ भी रहा है तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आ रहा है। तो मैं सोचा कि उसका भी अपडेट आप लोग को मैं प्रोवाइड कर ही देता हूँ गाइस, ताकि जिनको भी ज़रूरत है वो वीडियो देख लें। आ, ऐसा मेरा मैंने इसीलिए आप लोगों को ये चीज़ एक्सप्लेन कर दिया हूँ कि ये मत सोचिए कि मैं व्यूज़ भी और भी चीज़ के लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो गाइज़ ये जो डिपार्टमेंट है भारत सरकार का डिपार्टमेंट है, मिनी रत्न कंपनी है, और ये फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के आधार पर निकाला गया है वैकेंसी। और आप लोग को इस एड्रेस पे जाना होगा, मिधानी कॉर्पोरेट ऑफिस ऑडिटोरियम। मैं इसका फुल एड्रेस बता दूंगा, यहीं पे आप लोग को जाना होगा। तो यहाँ पे जो IT वालों के लिए जो रिक्रूटमेंट है ये दो ट्रेडों के लिए है, एक तो फिटर ट्रेड के लिए है और एक वेल्डर ट्रेड के लिए है। तो फिटर ट्रेड वालों का जो वॉक इन सिलेक्शन होगा 25 नवंबर मंडे को होगा। यहाँ पे पोस्ट का नेम है असिस्टेंट का पोस्ट है लेवल टू फिटर। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करूँ तो नौ पोस्ट है कैटेगरी वाइज यहाँ पर सीटों का मेंशन किया गया है। उसी तरीके से जो वेल्डर ट्रेड है, वेल्डर असिस्टेंट पोस्ट जो है, इनका वाल्क इन सिलेक्शन 26 नवंबर को होगा। इसमें total of number of vacancy की बात करो तो वेल्डर में चार पोस्ट है। कैटेगरी वाइज यहाँ पे सीटों का मेंशन किया गया है। सिलेक्शन प्रोसेस जो आप लोग का होगा, वहाँ पे आप लोग इस डेट में जो पार्टिकुलर डेट फिटर का जो 25 नवंबर है और वेल्डर का जो 26 नवंबर है, इस डेट में जाएंगे तो यहाँ पे आप लोग का रिटन टेस्ट हो जाएगा और आप लोग का ट्रेड टेस्ट भी होगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस आप लोग का रिटन टेस्ट और साथ ही साथ आप लोग का ट्रेड टेस्ट भी रहेगा और ये दोनों चीज़ आप लोग का इंग्लिश में ही होगा गाइस। नीचे में बताया गया इंग्लिश में ही दोनों चीज़ रहने वाला है। सैलरी की बात करूँ तो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ साठ रुपया पेमेंट मिलेगा आप लोग का पर मंथ, दोनों का सैलरी सेम है। क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो आप लोग का जो फिटर वालों के लिए है टेंथ पास रहना चाहिए, प्लस आईटीआई फिटर ट्रेड में रहना चाहिए और साथ ही साथ आप लोग का अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट रहना चाहिए, नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट, और आप लोग का तीन साल का यहाँ पे पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी रहना चाहिए। उसी तरीके से वेल्डर के लिए tenth plus ITI welder trade में plus apprenticeship certificate, national apprenticeship certificate रहना चाहिए और तीन सालों का आप लोग का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस भी रहना चाहिए। तो आप लोग का tenth ITI plus apprenticeship plus तीन सालों का एक्सपीरियंस चाहिए, इतना चीज़ है तो आप लोग इस वैकेंसी में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब एक्सपीरियंस किस फील्ड का चाहिए, किस क्षेत्र का चाहिए, तो यहाँ पे लिखा गया है। और जिनका स्टील इंडस्ट्री में एक्सपीरियंस होगा उनको यहाँ पे वरीयता दिया जाएगा। और यहाँ पे दोनों के लिए अपर एज लिमिट तैंतीस साल यहाँ पे रखा गया है। अपर एज लिमिट तैंतीस साल, अधिकतम आयु सीमा तैंतीस साल है और यहाँ पे एज में भी रिलैक्सेशन मिल जाएगा एज पर गवर्नमेंट के रूल्स के अनुसार। ये जो जॉब है आप लोग का इनिशियल तौर पे एक सालों के लिए ही जॉब रहेगा, लेकिन फर्दर ये एक्सटेंड भी किया जा सकता है तीन सालों के लिए आप लोग का परफॉर्मेंस और इनका यानी डिपार्टमेंट का रिक्वायरमेंट के अनुसार। तो इनिशियल तौर पे ये एक सालों का जॉब है, बाद में ये तीन सालों के लिए बढ़ाया जा सकता है अगर आप लोग का परफॉर्मेंस अच्छा होगा तो, और ऑर्गेनाइजेशन यानी डिपार्टमेंट को ज़रूरत होगा तो। और जितने भी अदर अलाउंसेस होंगे वगैरह वो सभी आप लोग को प्रोवाइड किया जाएगा एज पर जो डिपार्टमेंट के रूल्स है उनके अनुसार, चाहे वो लीव का हो या मेडिकल फैसिलिटी हो या जितने भी अदर अलाउंसेस हो वो सभी प्रोवाइड कराया जाएगा। तो उस पर्टिकुलर एड्रेस पे सारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप लोग को लेकर जाना होगा, जितने भी डॉक्यूमेंट है, और उसका जीरोक्स कॉपी करा करके जाना होगा। और जो इसका पूरा एड्रेस है, मिधानी कॉर्पोरेट ऑफिस और ऑडिटोरियम कंचना बाग हैदराबाद five triple zero five eight, इस एड्रेस पे आप लोग को जाना होगा। और आप लोग का यहाँ पे रिपोर्टिंग टाइम आठ बजे, आप लोग आठ बजे रिपोर्ट कर लीजिएगा। साढ़े दस बजे के बाद आप लोग को यहाँ पे एंट्री नहीं मिलेगा, तो आप लोग को आठ बजे तक ही आप लोग को यहाँ पे एंट्री कर लेना है। और यहाँ पे सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप लोग को लेके जाना है। यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट मेंशन किया गया है वो आप सभी लेके जा सकते हैं। और सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप लोग को लेके जाएंगे तभी आप लोग को यहाँ पे पार्टिसिपेशन मिलेगा। तो वो आप लोग का एड्रेस हो गया। और सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आप लोग को बता ही दिया, और रिटन टेस्ट वगैरह होगा और स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट बोल लीजिए। और इसमें और भी फीस वगैरह कुछ नहीं है, आप लोग को डायरेक्ट उसमें पार्टिसिपेट करना, फीस वगैरह कुछ नहीं लग रहा है। आप लोगों को बस शर्त है कि उस एड्रेस पे जाना होगा। और यहाँ पे ये मैं बता रहा था ऊपर में कि जो आप लोग का चयन प्रक्रिया होगा, जो आप लोग का सिलेक्शन टेस्ट होगा, वो आप लोग का इंग्लिश में ही होगा। और इसका जो कट ऑफ डेट है, यानी कि योग्यता जो भी चीज़ ये वैकेंसी निकाला गया, इसका लास्ट कट ऑफ डेट है सोलह अक्टूबर तक, ये कट ऑफ डेट रखा गया है। और इसमें ज़्यादा कुछ विशेष जानकारी है नहीं। और नोटिफिकेशन संख्या आप लोग का ये है, सोलह अक्टूबर के डेट में ये नोटिफिकेशन आया है। जनरल मैनेजर एचआर का यहाँ पे ये मोहर या बोल सकते हैं कि और तरफ से ये नोटिफिकेशन आया है। तो जो कैंडिडेट एलिजिबल है, जाना चाहते हैं, फिक्स टर्म जॉब करना चाहते हैं, जो वेल्डर और फिटर ट्रेड के लिए यहाँ पे मौका है, आप लोग एलिजिबल हैं तो देख सकते हैं इस वैकेंसी को। लेकिन मेरा पहला आप लोग से रहेगा कि परमानेंट वैकेंसी आप लोग पहले तैयारी कीजिए, लेकिन जिनको ज़रूरत है, जिनको जॉब करना है चाहिए, वो कैंडिडेट इस वैकेंसी को देख सकते हैं। तो डिफेंस का जॉब है, मिधानी जो कंपनी है डिफेंस है, रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो अच्छा जॉब है। बशर्ते है कि यही है फिक्स्ड टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये जॉब है। बाद बाकी यही एक छोटा सा अपडेट था, बाद बाकी मिलूंगा नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।